हेलो बच्चों, let's read the question. Correct correct Fischer projection formula of given compound is. ये जो कंपाउंड दे रखा है ना बच्चों, इसका करेक्ट फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला हमें बताना है। ओके बच्चों, तो देखिए यहाँ पर हम अगर बात करें तो ये जो वेज डैश प्रोजेक्शन दे रखी है आपको, तो फिशर प्रोजेक्शन इसके बता, बता बनानी है। तो जो वेज डैश होता है बच्चों, थ्री डी रिप्रेजेंटेशन होती है बच्चों, और जो फिशर होता है वो क्या होती है, टू डी रिप्रेजेंटेशन होती है। अब देखो कैसे बनाएँगे उसको। यहाँ पर आपके पास में कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन है बच्चों। तो इस तरह से एक डंडा बना लो और पाँच कार्बन है, तो जैसे एक ये मिथाइल ग्रुप यहाँ पर लगा लिया आपने, ये मिथाइल ग्रुप यहाँ पर लगा लिया, ओके, बीच में तीन डंडे लगा लेंगे, हो गए पाँच कार्बन बच्चों। अब इसमें हमेशा लेफ्ट टू राइट हम मूव करते हैं, क्या मूव करते हैं, लेफ्ट टू राइट, और यहाँ पर डाउन टू अप मूव करेंगे। क्या मूव करेंगे, डाउन टू अप मूव करेंगे। अब देखो ये जो प्लेनर पार्ट है इस कार्बन का, ये जो प्लेनर पार्ट है ये कैसे है बच्चों, नीचे की तरफ है बच्चों, डाउनवर्ड है। तो इसका मतलब है कि हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो वेज वैलेंसी है ना, वेज पे जो ग्रुप है बच्चों, इसको हम कहाँ पर लगाएँगे, राइट हैंड साइड पे लगाएँगे। ओके, फिशर में कहाँ पर लगाएँगे, राइट हैंड साइड पे, इस तरह से। अगर ये ऊपर की तरफ होता ना बच्चों, तो वेज वैलेंसी को हम लेफ्ट हैंड साइड पे लगाते हैं। क्या लगाते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे लगाते हैं। यहाँ पर हाइड्रोजन आ जाएगा। अब ये केवल पहले वाले कार्बन के लिए, पहले वाले के लिए करना है बच्चों। अब यहाँ इस पे आओगे ना, इस पे, ओके, तो इसमें क्या चेक करो बच्चों, इस कार्बन की और इससे पीछे वाले कार्बन की जो प्लेनर पार्ट है बच्चों, ओके, एक तो इनका कॉमन ही है बच्चों प्लेनर पार्ट, जो बच गया वो कैसा है, तो अगर वो प्लेनर पार्ट आपका एंटी है, जैसे कि यहाँ पर क्या है बच्चों, प्लेनर पार्ट आपका एंटी है, ओके, ये इधर जा रहा है, इधर जा रहा है बच्चों, तो ऐसे में जो वेज वैलेंसीज होंगे ना, वेज पे जो वैलेंसीज लगी होंगी ना, वो भी एंटी जाएँगे। तो अगर OH यहाँ पर राइट में है ना, तो Cl लेफ्ट में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा बच्चों, Cl आपका लेफ्ट में आ जाएगा। ऐसे ही फर्दर मूव करते चले जाओ अब, ओके। तो अब इस कार्बन के लिए देखेंगे बच्चों के Br को कहाँ पर रखें। अब यहाँ पर देखो बच्चों कि यहाँ पर ये है बच्चों आपके पास में क्या है, ये है कि भाई यहाँ पर ये तो पार्ट कॉमन हो गया, तो इन दोनों की जो वेज वैलेंसी है वो क्या है बच्चों, एंटी है। तो यहाँ पर भी क्या करेंगे, जो आपकी वेज की वैलेंसीज है उनको एंटी ही पुट करेंगे। वेज पे कौन है बच्चों, Cl और H है, तो H जो है ना वो Cl के एंटी चला जाएगा, एक H तो यहाँ पर आएगा ही खैर, ओके, और तो Br आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर ये प्लेनर, प्लेनर पार्ट अगर आपका सिन होता बच्चों, क्या होता, सिन होता, सेम डायरेक्शन में जा रहा होता बच्चों, तो ऐसे में जो वेज वैलेंसीज है ना उनको भी हम सेम डायरेक्शन में पुट करते। ओके बच्चों, तो ये बन गई फिशर प्रोजेक्शन। ये वाली तो कहीं भी नहीं दे रखी, ओके, सब में OH ऊपर आ रहा है बच्चों, इसमें OH नीचे। तो हम क्या कर सकते हैं बच्चों, जो फिशर प्रोजेक्शन होती है ना, इसमें हम इन प्लेन 180 डिग्री का रोटेशन दे सकते हैं बच्चों। ओके बच्चों, क्या कर सकते हैं, इन प्लेन 180 डिग्री का रोटेशन हम इसमें दे सकते हैं। तो क्या बन जाएगा बच्चों, ये, ये बन जाएगा एक सी एच थ्री यहाँ पर, एक सी एच थ्री यहाँ पर। अब OH 180 डिग्री पर कहाँ जाएगा बच्चों, यहाँ आ जाएगा। ओके, Cl कहाँ पर आ जाएगा बच्चों, Cl आपका यहाँ पर आ जाएगा और Br यहाँ पर, बाकी बचे गए हाइड्रोजन लगा दो बच्चों अपने। ओके, और ये वाला कहाँ पर दे रखा है, ऑप्शन नंबर थ्री में, सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन थ्री। आई होप आपको ये एकदम क्लियर हो गया होगा। थैंक यू बच्चों।